स्वागत है आप सभी का इस प्रैक्टिस सेट में। देखिए, आप कुछ भी करके प्रैक्टिस सेट की वीडियो को इग्नोर नहीं कर सकते हैं, क्योंकि प्रैक्टिस सेट की वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगती है। मेरा मकसद सिर्फ बता कर के निकलना नहीं है, मेरा मकसद है कि आपको चीज़ें समझ में आनी चाहिए, एक क्वेश्चन को कैसे देखते हैं वो नज़रिया आपको पता चलना चाहिए, ताकि आप एग्ज़ाम में क्वेश्चन को कम समय में सॉल्व कर सकें, है ना। इंग्लिश का ये प्रैक्टिस सेट है और यहाँ पर आपको विधिवत तरीके से क्वेश्चंस बताए जाते हैं और आप संतुष्ट होते हैं, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो का पहला क्वेश्चन। आपके सामने फिल इन द ब्लैंक से क्वेश्चन दिया हुआ है। यहाँ पर क्वेश्चन है कि I dash speak both English and Chinese fluently. Sir इसका मतलब कुछ नहीं समझ में आ रहा है, क्या होगा यहाँ पर option? Can, could, may, must. यहाँ पर माइट देता तो और अच्छा रहता। कैन, कुड, मे, माइट, क्या हो सकता है सर बताइए जी। ऑप्शन ए कितना सिंपल है। क्यों सर कितना सिंपल, मतलब नहीं समझ में आया। देखिए, I can speak English and Chinese fluently. देखिए, जब भी मानसिक या शारीरिक सामर्थ्य को प्रकट करना हो तो कैन का प्रयोग करते हैं। जैसे मैं तैर सकता हूँ, आई कैन स्विम। मैं पेड़ पर चढ़ सकता हूँ, I can climb on the tree. तो इस प्रकार के सेंटेंस में आन, जैसे मैं बोल सकता हूँ, I can speak, I can speak, I can speak, है ना, ऐसे बोलते हैं अंग्रेज लोग ना, आई कैन स्पीक। तो सिंपल सी लैंग्वेज है, आपको option A is right here. English is very funny language, आप बहुत आसानी से सीख सकते हैं, घबराने की ज़रूरत नहीं है। इंग्लिश वीक है ना, तो मेरे साथ प्रैक्टिस सेट सॉल्व करते रहिए, धीरे धीरे आपको पता नहीं चलेगा कि कब आपकी इंग्लिश सुधर गई और कब आप प्रैक्टिस सेट में अच्छा नंबर लाने लगे। अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है कि the concert had to be called it dash because the singer met with an accident last night. दुखद बात है, एक्सीडेंट हो गया लास्ट नाइट में। तो यहाँ पर होगा ऑप्शन नंबर ए सही ऑफ। सर क्यों? देखिए, कॉल्ड, कॉल ऑफ का मतलब होता है स्थगित करना, तो कॉल्डेड ऑफ हो गया यहाँ पर सेकेंड फॉर्म, ठीक है। यहाँ पर बात यह है ना कि संगीत समारोह जो है उसको स्थगित करना पड़ा क्योंकि जो गायक था उसकी पिछली रात एक्सीडेंट हो गया था, इसलिए जो है ये, अ, जो कंसर्ट था, जो समारोह था, उसको स्थगित करना पड़ेगा। तो called off, option A is right here, ठीक ना। आगे बढ़ लेते हैं, ज़्यादा हमको लग रहा है कि धीरे धीरे पढ़ा रहे हैं, थोड़ी सी स्पीड बढ़ाते हैं। अगला है, her books and clothes were picked dash packed, ठीक ना, sorry dash Chests and shipped across to Canada. अब देखिए यहाँ पर ये जो चेस्ट लिखा हुआ है ना, तो ये छाती वाला नहीं है, छाती मतलब समझ रहे हैं जो सीना होता है उसका नहीं है, इसका मतलब यहाँ पर होगा संदूक, क्योंकि भाई बुक है और कपड़े हैं तो संदूक में, छाती में थोड़े रखेंगे, चेस्ट में थोड़े रखेंगे, सीना में नहीं रखेंगे। इसका मतलब संदूक भी होता है, जिसका मतलब सीना होता है ना, सीना समझ रहे हैं, छाती, तो वो, अ, संदूक भी इसका मतलब जो लकड़ी के बक्सा नहीं होता है वही। तो यहाँ पर इनटू का प्रयोग होगा, ऑप्शन ए इज राइट है ना। इनटू का मतलब क्या है कि जो उसकी किताबें और कपड़े हैं वो संदूक में भर करके कनाडा भेज दिया गया, ठीक है। चलिए वेरी सिंपल। अगला है, the four friends share the pocket dash biscuits और डैश देमसेल्फ। अब देखिए सिंपल सी बात है सर जी कि ऑफ तो होगा नहीं, ये डबल ऑफ तो होगा नहीं, जब भी होगा सिंगल ऑफ होगा तो, और बिटवीन नहीं होगा, देम सेल्फ है ना तो अधिक लोग हैं, प्लूरल है, बिटवीन सिर्फ दो लोगों के बीच में जब देना हो, जैसे Ram and Shyam, Mohan and Sohan, Ravi and Kavi, तब दो लोग हों तब बिटवीन, लेकिन दो से अधिक हों तो एमंग का प्रयोग करेंगे। Simply option B is right here, यानी कि बी हो जाएगा, पहले में ऑफ भरा जाएगा, दूसरे में एमंग भरा जाएगा, है ना। याद रखेंगे जब दो के लिए तो, अ, बिटवीन और दो से अधिक के लिए एमंग। ये बिटवीन और एमंग से आपके एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, है ना, नो डाउट, बहुत ही सिंपल फैक्ट होता है। बिटवीन का मतलब दो और एमंग का मतलब दो से अधिक। आइए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन वही फाइंड द एरर से है, जो कि आपके एग्जाम में सीधे लाइन में लिखता है और चार भाग में उसको बांट देता है, और एक में लिखता है ए, दूसरे में बी, तीसरे में सी और चौथे में डी, और ये सेंटेंस यहाँ पर लिखा होता है। लेकिन चूंकि इसमें क्या किया है कि ऊपर नीचे करके दे दिया, बात वही है। आइए देखिए, आप खुद समझदार हैं। The liver is the largest organ of human body. अब भाई साहब यहाँ पर लीवर के आगे द लगाने की कोई ज़रूरत तो नहीं थी, आपको लग नहीं रहा है कि क्या कभी बोलते हैं कि the teeth, the nose, the mouth, ऐसा नहीं बोलते ना, तो ये द यहाँ से हटा दीजिए, सेंटेंस सही हो जाएगा। यानी कि जो ऑप्शन ए है इसमें liver is the largest organ of human body, यानी कि द नहीं होगा, ठीक है, तो option A is right here. दूसरा जो क्वेश्चन यहाँ पर है इसी से संबंधित फाइंड द एरर से, इसमें आपको एरर बताना है। क्वेश्चन है a journey by the road is very comfortable. अब सर बाय द रोड क्यों आया, गलत है ना, ये तो पढ़ने में ही गलत लग रहा है। वेरी सिंपल है, option B is right here. By नहीं होगा, बाई को यहाँ पर हटाएंगे। भाई बाई बस रहता तो समझ में आता है, बाई कार है तो समझ में आया, बाई ट्रेन है तो समझ में आया, बाई रोड नहीं होता है, ऑन द रोड होता है। क्या होता है, on the road. The journey on, the journey on, on the road very comfortable, सड़क की यात्रा आरामदायक है, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, बहुत ही सिंपल, बहुत ही सिंपल है चीज़ें। अब देखिए नरेशन से आपके सामने क्वेश्चन आ गया।
नरेशन से जो क्वेश्चन है इसको थोड़ा सा साइड में सेट करते हैं और देखिए लिखा हुआ है कि they said comma inverted comma we were enjoying the weather. Sir ji क्या होगा यहाँ पर? देखिए पहले तो कामा इन्वर्टेड कामा को दैट में चेंज करेंगे तो सभी लोग दैट में चेंज किए हैं, चलो भाई ठीक है, सभी दैट में चेंज किए हैं, ये तो ठीक है। सैड को सैड ही रखेंगे क्योंकि आगे सैड टू कोई फलाना ढिमका है नहीं आगे, तो क्या करेंगे they said that, अब दे हो जाएगा ना, दे भी सब में है। अब यहाँ पर वर है, वर है ना, तो ये हैड में चेंज होगा ना, तो यहाँ पर पहला में हैड इंजॉयड द वेदर, नहीं बीन आएगा इसके बाद, ऑप्शन डी होगा। ऑप्शन डी आप देखें ध्यान से, ऑप्शन डी सही है। They said that they had been enjoying the weather, had been होगा, had been I N G form है ना, D is right here, no doubt. समझ में आया, इसमें कोई डाउट की बात नहीं है ना। अगला जो है पैसिव वॉइस से क्वेश्चन है और क्वेश्चन है they laugh at the joker. देखिए लाफ के बाद हमेशा एट आता है, ये चीज़ याद रखेंगे, लाफ एट, ठीक है, ये फिक्स चीज़ें हैं, इसको याद रखेंगे। तो इसको बनाना है सर जी पैसिव, ये क्वेश्चन है एक्टिव में और पास्ट इंडिफिनिट में है। They laugh second form, they laugh at, they laughed at the joker. क्या होगा इसका पैसिव? पैसिव में देखिए वाज वर्ब और वर्ब का थर्ड फॉर्म लिखेंगे ना पैसिव में, क्योंकि ये सिंपल में है तो वाज वर्ब होगा। तो वाज वर ऑप्शन सी और डी में वाज वर है, बाकी तो किसी में है नहीं। तो सी वाला देखते हैं, वाज बीइंग नहीं होगा, वाज बीइंग नहीं होगा, ऑप्शन डी यहाँ पर भी अ, सही होगा। The joker was laughed at, ये लाफ्ड एट एक ही साथ रहेगा हमेशा बाय देम, ठीक है। यहाँ पर बीइंग आ गया था इसलिए ये गलत हो गया, ठीक है। तो ये सीधे यहाँ से होगा option D, the joker was laughed at by them, ठीक है, दे का देम होता है, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन है ना, करेक्ट वर्ड से बताना है आपको, है ना, एकदम प्रेम से समझते चलिए ना, इतनी घबराने की क्या ज़रूरत है, समय है आपके पास ना, समय निकाल के ही ये प्रैक्टिस सेट वाली वीडियो देखा करिए। मेरा मकसद समझाना है ना आपको। ये जो वर्ड लिखा हुआ है बहुत आड़ा टेढ़ा दिखने में लग रहा है ना, इसको याद करना पड़ेगा आपको। लिखा हुआ है डिस्क्रेपेंसी, एक बार फिर से डिस्क्रेपेंसी। डिस्क्रेपेंसी का मतलब होता है विसंगति, जिसको असंगति बोलते हैं। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही है। स्पेलिंग मिला लीजिए, D I S C R E P A N C E Y. तोड़ देंगे तीन हिस्से में तो याद हो जाएगा। पहला डी आई एस डिस क्रे C R E P A N C Y, P A N C Y, discrepancy, तभी याद होगा। असंगति यानी बुरी संगति जिसको कह सकते हैं, ठीक ना। आगे बढ़ते हैं, अगला भी जो दिया हुआ है और ये भी, इसमें भी आपको बताना है कि कौन सा जो स्पेलिंग है वो सही है, और ये वाला आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है। जी बिल्कुल, नो डाउट जो पूछा जा चुका है वो बताएंगे आपको। कई सालों से पढ़ा रहे हैं तो अनुभव है कि क्या क्या चीज़ें पूछी गई हैं। लिखा हुआ है मिलेनियम। मिलेनियम का मतलब क्या होता है सर? इसका मतलब होता है ना एक हज़ार साल की अवधि। जैसे सौ साल की अवधि को क्या बोलते हैं? सेंचुरी बोलते हैं। जी हाँ, आपको पता है सेंचुरी बोलते हैं। वैसे ही एक हज़ार साल की अवधि को क्या बोलते हैं? मिलेनियम। क्या होगा option? B is right here, बिल्कुल सही। स्पेलिंग देखिए, M I double L E double N I U M. मैं बार बार इस चीज़ को कहता हूँ कि आपके एग्जाम में जो स्पेलिंग वाला सिस्टम है ना, उसमें डबल लेटर वाले वर्ड ज़्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आगे जो वर्ड आपके सामने दिख रहे हैं, चलिए दोनों वर्ड दिखा देते हैं यहाँ से। आगे जो दोनों ये वर्ड दिख रहे हैं ना, ये अपोजिट बताना है, मतलब एंटोनिम बताना है। तो पहले ये ऑपुलेंट का देख लेते हैं। ऑपुलेंट का मतलब होता है धनी या अमीर। इसका उल्टा क्या होगा? अब इतना आसान दे देगा तो आप तो बता ही देंगे कि पुअर होगा। चलिए सही करते हैं पुअर को। लेकिन पुअर मतलब आपको पता था, लेकिन ऑपुलेंट मतलब नहीं पता था। बिल्कुल ईमानदारी से बताइएगा, नहीं पता था ना? हाँ, तो यही होता है, एक का मीनिंग पता रहेगा दूसरे का नहीं रहेगा, इसी में कन्फ्यूज़न होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन ए सही हो जाएगा, धनी का उल्टा पुअर गरीब होगा, ठीक ना। बाकी ऑप्शन समझने की जरूरत है। सम्पच्यूअस, जी सम्पच्यूअस को भी समझ लीजिए भाई, इसका मतलब होता है वैभवशाली, ठीक है। ड्रॉपिंग का मतलब लटकना और वेल्दी का मतलब धनी, ये कोई सिंपल सी बात है जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगला है, अगला क्या है आपके सामने है, इसको भी देखिए, इसको देखिए फटाफट बताइए, ये भी तो देखने में काफ़ी आसान लग रहा है आपको। बताइए फटाफट क्या हो सकता है इसका। बहुत ही सिंपल है, रिसीड है। रिसीड का मतलब क्या होता है? पीछे हटना या लौटना, पीछे हटना। एडवांस हो जाएगा इसका सही ऑप्शन। एडवांस मतलब अग्रिम होता है ना। दूसरा ऑप्शन जो है इसको भी समझ लीजिए, लिखा हुआ है रेट्रोग्रेड का मतलब पीछे और विदड्रा का मतलब होता है निकालना या वापस लेना। एक जो शब्द है रिट्रीट, देखिए जब भी मैं कभी मूवी वगैरह देखता हूँ ना, या आप भी देखिए जब भी मूवी वगैरह देखिए, तो उसमें कई बार क्या होता है ना कि इंग्लिश शब्द का प्रयोग लोग करते हैं, ठीक है। और जो एग्ज़ाम वगैरह में आते हैं ना, खास करके जो वर्ड नए नए प्रचलन में होते हैं, उन्हीं वर्ड को कई बार उठा के दे देता है। तो मैं जब भी कोई मूवी देखता हूँ, जब इंग्लिश के वर्ड कोई एक्टर वहाँ पर बोलता है तो मेरे कान खड़े हो जाते हैं कि भाई इन्होंने इंग्लिश का कुछ वर्ड बोला, इसका मतलब क्या होता है। अगर मुझे वो मतलब पता रहता है तब तो ठीक ठीक, नहीं पता रहता तो मैं उसको तुरंत ही नोट करता हूँ, बाद में सर्च करता हूँ और देखता हूँ कि इसका मीनिंग क्या है। ये आदत आप खुद में भी पालिए। तो अभी मैं ये 1962 वाला जो ये है ना वेब सीरीज़ आया हुआ है, उसको देख रहा था, काफ़ी बढ़िया है।
तो उसमें रिट्रीट करते हैं। ये जो शब्द है ना, ये सेना में बहुत ज़्यादा प्रयोग किया जाता है। रिट्रीट, रिट्रीट का मतलब क्या होता है? वही जो रिसीड का मतलब होता है, मतलब कि पीछे हटना। जैसे क्या होता है ना कि जब लड़ाई वहाँ पर चल रही होती है तो अपने जो सैनिक हैं उनके पास जो गोला बारूद थे वो कम पड़ गए थे। भाई उस समय अभी जल्द ही देश आज़ाद हुआ था तो अपने पास संसाधनों की कमी थी, है ना। वीर जवानों की कमी नहीं थी, वो तो तैयार थे, पूरे देश तैयार था, है ना। संसाधन की कमी थी, गोले बारूद की कमी थी, तो बैकअप उतना नहीं था। तो ये क्या है कि अपने सैनिक वहाँ पर रिट्रीट करते हैं, मतलब कि पीछे हटते हैं। और फिर जैसे होता है ना कि शेर जब दो कदम पीछे हटता है तो फिर मतलब दोगुना स्पीड से वार करता है। फिर बाद में हमारे 125 सैनिक, 125 सैनिक मिल करके हमारे और 3000 चीनी को, 3000 चीनी को परास्त करते हैं, भारी पड़ते हैं, सिर्फ 125 सैनिक। तो शुरू में तो वो लोग रिट्रीट करते हैं, मतलब पीछे हट जाते हैं। तो ये वर्ड याद रखेंगे आप, रिट्रीट वाला, है ना, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, एग्जाम में आएगा, क्योंकि ये डिफेंस में ज़्यादा यूज होता है ये वर्ड रिट्रीट, है ना। तो आपको अपने एग्जाम से रिट्रीट नहीं होना है, पीछे नहीं हटना है, ठीक है, वार करना है। और जब 125 लोग मिलके 3000 को हरा सकते हैं तो आप एक एग्जाम को नहीं हरा सकते हैं? जी हरा सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब मैं ज़्यादा आपका वक्त ले ले रहा हूँ, इसके लिए सॉरी, लेकिन समझाना मेरा मकसद है। आगे जो दो वर्ड हैं इनका साइनोनिम आपको बताना है फटाफट। डूबियस जो वर्ड है ना, ये कई बार एग्जाम में आ चुका है, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है। डूबियस का मतलब होता है संदिग्ध। संदिग्ध मतलब समझ रहे हैं ना, संदिग्ध, हाँ वही डाउटफुल वाला संदिग्ध। Option D is right here. Undoubtedly का भी मतलब समझ लीजिए, इसका मतलब तो समझ में ही आ रहा है। अनडाउटेबली का मतलब क्या होता है ना, निश्चित रूप से, है ना। और बाकी कुछ समझाने की ज़रूरत नहीं है। हेजिटेंट का मतलब वही दुविधा में पड़ना। बाकी आइए देखते हैं, क्लियर का तो मतलब आपको पता ही, आगे आते हैं। फ्रीजिट का मतलब होता है ठंडा होना, ठीक ना, जिसको आईसी बोलते हैं। आईसी ने आईसी कूल कूल ठंडा, फ्रीजिट का मतलब ठंडा, वही आईसी का मतलब भी ठंडा होता है, सही हो जाएगा। कॉर्डियल का मतलब भी समझ लीजिए, जिसका मतलब होता है हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है, तो वही कॉर्डियल मतलब हार्दिक। बोल्ड का मतलब पता है ना, बोल्ड का मतलब पता है आपको, क्या जरूरत है बताने की, जिसका मतलब निर्भीक होता है। स्टिफली का मतलब होता है गला घोटने वाला, ऑप्शन डी है ना, समझ में आया। बाकी यहाँ पर सी सही है। कितनी फनी तरीके से पेपर सॉल्व कर रहे हैं आप, ऐसे ही हँसते खेलते सॉल्व करना है एग्जाम में, है ना। आइए भैया, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन से क्वेश्चन आपके सामने है। An office and an office with good salary but no work, क्या बात है, ऐसा ही तो चाहिए। बहुत से लोग आजकल ऐसा ही चाहते हैं ना।
कह रहा है कि एक ऐसी ऑफिस हो जहाँ पर गुड सैलरी हो, अच्छी सैलरी हो, लेकिन काम कुछ नहीं करना हो। तो इसको एक शब्दों में कह दीजिए, क्या कहेंगे इसको? एक शब्दों में कहेंगे sinecure. Option number D is right here. Sinecure का मतलब होता है चैन की नौकरी। साइनेक्योर का मतलब क्या होता है? चैन की नौकरी, यानी कि एक ऐसी नौकरी जहाँ पर सैलरी अच्छी हो, काम कुछ ना हो, न के बराबर काम हो। ऐसा कोनो जॉब है? ऐसा बस वही टीचिंग का जॉब है जिसको गांव में लोग समझते हैं कि प्राइमरी का मास्टर हो गए, मिडिल का मास्टर हो गए तो मज़े मज़ा है। लेकिन एक्चुअल में जो देखा जाए, जो उनका कर्तव्य है वो आराम की नौकरी नहीं है। अगर आप बढ़िया टीचर हैं तो आपको, आपके लिए कुर्सी थोड़े बनाई गई है कि आप कुर्सी पे बैठो, आप तो बच्चों को पढ़ाओ, मेहनत करो, है ना। लेकिन लोग उसको आराम की नौकरी बना लिए हैं। खैर that's doesn't matter. आगे बढ़ते हैं। समझ में आया ना, यहाँ पर जो आराम की नौकरी, चैन की नौकरी, उसको सिनेक्योर कहते हैं। ठीक है, चलिए दूसरा तब देख लेते हैं। लिखा हुआ है a supporter of the cause of woman. इसको वो मैन नहीं पढ़ते हैं, वुमन, है ना, वुमन। तो क्या मतलब हुआ इसका? इसका मतलब हुआ कि वही जो औरतों के सपोर्ट की बात करें, जो नारीवादी की बात करें, जिसको फेमिनिस्ट कहते हैं। Option B is right here, feminist, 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 F E M I N I S T, ठीक है, नारीवादी। तो ये क्वेश्चन आपको 16 क्वेश्चन मैंने बताया, आप उम्मीद कर रहे हैं कि आपको समझ में आया होगा। और लास्ट में वही बात बोलेंगे हम कि आप Telegram से भी जुड़ जाइए, क्योंकि फ्री में क्विज़ वहाँ पर सॉल्व करने को मिलते हैं और कोई भी क्विक मैसेज रहता है तो मैं वहाँ पर सीधे भेज देता हूँ, आपके यहाँ तुरंत पहुँच जाता है, मैसेज पढ़ पाते हैं। वीडियो बनाने में वक्त लगता है, लेकिन वहाँ पर डायरेक्टली मेरा मैसेज आप तक पहुँच जाता है, है ना। तो वहाँ पर जुड़िए और प्रेम पूर्वक एक कमेंट करके बताइए कि ये जो प्रैक्टिस सेट मैंने सॉल्व कराया बिल्कुल कूल तरीके से, क्या आपको समझ में आया, पसंद आया, कुछ भी समझ में कुछ पल्ले पड़ा, दिमाग में घुसा, लगा कि प्रैक्टिस सेट सॉल्व कर रहे हैं, अच्छा लगा तो बताइए, कंटिन्यू इसको रखा जाएगा। बाकी आपके जो डाउट्स आ रहे हैं, क्वेश्चंस आ रहे हैं ना, उसके बारे में पूरी तैयारी की जा रही है, नो डाउट। सिलेक्शन लेना ही लेना है, बिंदास। तो कमेंट बॉक्स में एक बार जय हिंद का नारा लगा दीजिए और याद करिए उन 125 जवानों को जो 3000 लोगों को धूल चटा दिए थे। आपको एक छोटा सा पेपर सॉल्व करना है और इस पेपर को धूल चटाना है, ठीक है। वर्दी चढ़ाना है अपने सीने पे, अपने कंधे पर स्टार लगवाना है आगे चल के। तब मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वन्देमातरम।